सरकार अपने फिनांसिंग करती है अपने बजट को उससे संबंदित विशेप है मुझे आज बोलने का जो अफसर मिल रहा है हम इस फिनांस बिल के बारे में आकलन अपना भी देना चाहते हैं और कई बातों पर गहरी नराजगी अपनी वेक्ट करना चाहते हैं अभी सही का गया डिबेट में मुझे से पहले स्पीकर दौरा कि सरकार की टैक्सेशन पॉलिसीज देश के गरीब पे किसान पे आम आदमी पर बोज ज़्यादा डाल रही है और कॉपरेट और देश के आमीरों पे बोज कम डाल रही है सरकार की नीती ऐसी दिखाई दे रही है कि सरकार की नीती है जीरो आम आदमी के लिए दो नीती है सरकार की दो नीती है पहली नीती है आम आदमी के लिए वो है जीरो बजट जीरो बजट और टैक्स पर टैक्स की पूरी चपत और खास नागरीकों के लिए सरकार की नीती है tax में रहत और कमाई खटा-खट यह मैं explain करना चाहता हूँ sir, दो तरह के tax है मारी economy में अर्थविस्ता में, किसी भी अर्थविस्ता में direct taxes, indirect taxes direct taxes यानि corporate tax और income tax यह direct taxes इसको progressive taxes भी कहा जाता है क्योंकि यह slab के साथ जिसकी जितनी कमाई उस पे लगाकर सरकार आर्थिक संतुलन अर्थविस्ता में ला सकती है और indirect taxes GST, excise यह वो taxes हैं जो पूरे देश पे बराबर के लगते हैं और गरीब आदमी पे ज़्यादा बो जाता है, indirect taxes मतलब अगर कोई medicine है paracitamol या क्रोसीन की गोली है देश का सबसे गरीब रखती अगर वो गोली खरीदेगा तो उसको भी उतना ही tax उस पे देना पढ़ेगा अगर देश का सबसे अमीर रखती वो गोली खरीदेगा यह taxes का संतुलन देश की किसी की आर्थिक संतुलन से जुड़ी हुई बात रहती है आज हमारी देश की अर्थवस्ता में इस वर्ष अगर हम states और center के दोनों tax को ahead करके देखें तो direct और indirect taxes में लगबग एक तिहाई हमारे देश की collection direct taxes से हो रही है और दो तिहाई indirect taxes से जो tax देश के गरीब से किसांग से आम आदमी से ज़्यादा लिया जा रहा है अगर हम इसकी तुलना करें बाकी दुनिया के देशों से ज़्यादातर advance economies, OECD countries एशियाई देशों में लगबग दो तिहाई देश का tax का collection लगबग दो तिहाई रहता है direct taxes से और एक तिहाई रहता है indirect taxes से जो गरीब आदमी से लिया जाता है और अगर हम UPA के समय से तुलना करें UPA के समय भी हमारी देश की अर्थवस्ता में काफी संतुलन आया था और लगबग आदा आदा 43% direct taxes से हम UPA के समय हमारी सरकार लिया कर 43% direct taxes से और 57% indirect taxes से तो यानि कि सरकार ने इस संतुलन को विपरीद दिशा में लेके जाने आकाम किया है आज direct taxes में के माद्यम से कम collection हो रहा है corporate और उसमें भी corporate के taxes में सबसे ज़्यादा राहत सरकार ने देने आकाम किया पहली मरतबा देश में income tax corporate tax से ज़्यादा income tax से collection हो रहा है और अगले वर्ष तक पहली मरतबा GST collection भी corporate tax से ज़्यादा होगी तो corporate tax से सबसे कम collection होगा corporate tax के collection में गिरावट आई है पिछले कुछ वर्षों में खास तोर पे 2019 में जब corporate tax में गरात दी गई 30% से घटा कर 22% तक corporate tax को कम किया गया आपकी नियत क्या रही उसमें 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 मैं प्रशन नहीं कहूँगा लेकिन जब आपने बड़े अद्योगपती घरानों को corporate को ये रहात दी तो आपने कहा कि आप रहात इसलिए दे रहे हैं कि अर्थवस्ता के अंदर निवेश हो अर्थवस्ता में निवेश बड़े इन्वेस्मेंट हो और इस वज़े से पिछले पांच साल में 8.7 लाग करोड की रहात देश के corporate को देने काम आपकी सरकार ने क्या लेकिन हकीकत क्या हुई हकीकत ये हुई कि निवेश बढ़ने कि बजाए इन पांच वर्षों में निवेश लुड़क गया corporate tax में tracks cut आपने उनकी profit margin को बढ़ने के लिए नहीं दिया था आपने निवेश बढ़ने के लिए दिया निवेश लुड़क गया आज private investment यानि कि निजी निवेश दर देश में 20 वर्ष में दूसरी और FDI और निजी निवेश दर जो हमारे domestic investors हैं और FDI भी FDI भी आज 16 वर्षों में सबसे निमतन सर पर FDI इस वर्ष FDI 1.1% GDP के हमारी FDI मिली मैं सुन रहा था वितमंत्री जी कह रही थी कि FDI कम इसलिए हुई है क्योंकि geopolitical conflicts की वज़े से लेकिन geopolitical conflicts तो पूरी दुनिया के लिए होने चाहिए दुनिया के बाकी देशों में FDI पे गिरावट नहीं आई हिंदुस्तान FDI जो रिसिप्स हैं उसमें आठवे नमबर पे होता था एक ही वर्ष में गिरके पंदरवे नमबर पे आगया हमारा देश FDI में और FDI में तो record गिरावट आई है लेकिन उसके साथ-साथ outflow में record बढ़ोतरी हुई है एक और केवल 27 बिलिन डॉलर की FDI इस साल दूसरी और 14 बिलिन डॉलर का outflow हो गया तो आपने tax cut किया corporate के लिए की corporate निवेश करेंगे job creation होगी निवेश दर 20 साल में सबसे निचे स्तर पे आ गया FDI 16 साल में सबसे 29 स्तर पे आ गयी निवेश वानी इसलिए आज देश में बेरोजगारी record स्तर पे चल रही है आपने जो जिस तरह की economic policy आप लेके आए इस economic policy को trickle down economic policy भी कहते हैं corporate के हाथ में पैसा दो वो निवेश करेंगे लेकिन ये गलत साबित हो चुकि ये दुनिया में क्योंकि corporate के हाथ में पैसा होगा तो वहाँ उस अर्थवस्ता में निवेश करेंगा जा demand strong है आपने demand को strong करने के लिए कोई कदम नहीं उठाए जब तक demand हमारी आज हमारी demand भी अगर आप देखे rural sector में demand पिछले 5 साल से flat है आज कृशी sector में demand हमारी पिछले 7 साल से flat है demand जब तक economy में नहीं आएगी तब तक corporate हमारी economy के अंदर निवेश नहीं करेंगे मैं सरकार से कहना चाहता हूँ यह जो आपने trickle down economics जो फेल हो चुकी है trickle down economics theory उसको हिंदुस्तान में प्रियास करने के लिए 10 साल लगा दिये आपने corporate को फाइदा दिये एक वार आप हिंदुस्तान के आम आदमी के हाथ में पैसा देके देखें आप demand side economy की तरफा कदम बढ़ाएं किसान को गरीब को जिनको आप की जो कोई रहत नहीं मिली आप उनको भी रहत देके देखें आप legal guarantee MSP पे देखें आप मन्रेगा में 400 रुपे की वेज करके देखें और हमारे देश के आम आदमी के हाथ में आप पैसा दे ताकि उनके पास पैसा उनके हाथ में आएगा हमारी डिमांड बढ़ेगी कॉपरेट की investment तब हमारे देश में उस रूप से हो पाईगी एक और कारण है इतना ज़्यादा कॉपरेट टेक्स कट देने के बावजूद निवेश नहीं हुआ इसका दूसरा कारण डिमांड कम के साथ-साथ अदग में होदे दूसरा कारण है मोनोपलीज हमारे देश में क्रोनी क्रोनीजम और क्रोनी मोनोपलीज क्रियेट हो रही है हमारे देश के पाँच बड़े कॉपरेट घराने आज लगबख 40 सेक्टर के अंदर आज उनके लिए सरकार की साहता से उन्होंने मोनोपलीज अपने ले बनाने काम किया है सिमेंट, पोर्ट, डिफेंस, टेलिकॉम ये वो सेक्टर हैं जिन सेक्टर में अब तो न्यूकलियर की भी बात आ रही है कुछ कॉपरेट घराने इन सेक्टर में मोनोपलीज क्रीयट कर रहे हैं लीगल और पीनल आन्वारिमेंट सरकारी एजशिस के माद्वसें ऐसा बनाया जा रहा है जब मोनोपलीज क्रीयट हो जाया करती है तो मोनोपलीज में आप ये देखेंगे कि मोनोपलीज के अंदर जो है दूसरा निवेच नहीं होगा तो हमारी ये मांग है सरकार से कि ये संतुलन जो बनाएं जो गरीब आदमी से ज़्यादा लिया जा रहा है टेक्स और कॉपरेट्स को जो कॉपरेट्स को रहत दी जा रही है इस संतुलन को सरकार सुधारने काम का मैं एक और उधारन देना चाहता हूँ कैसे टेक्स लिया जा रहा है पेट्रोल के बारे में मैं कहना चाहता हूँ पेट्रोलियम प्रोडक्स पे अगर हम 2014 की बात करें तो पेट्रोलियम प्रोडक्स में हमारी सरकार ने एक लाग बहतर 40,000 करोड़ वाएपस subsidy में देने मिया आकाम किया तरह पेत्रो प्रोड़क्स उस समय सरकार में 30,000 करोड़ थी आपकी सरकार में इस पेत्रोलियं Sumсы कमाई है चार लाग 32,000 करोड़ और सबसेड़ी महां 11,000 करोड केवल पेट्रोलियम प्रोडक्स से आपने 4,20,000 करोड देश की आम जंता से आप कमाई करने काम कर रहे हैं जहां हमारी सरकार एक वर्स में 30,000 करोड करती थी आप 4,20,000 करोड कर रहे हैं पेट्रोलियम प्रोडक्स से पेट्रोल पेएक्साइज, हमारे समय ड्यूटी जहां के 9 रुपे ती आपकी 20 रुपे डीजल पे 3 रुपे ती आपकी 15 रुपे आज पेट्रोल से आप कमाई कर रहे हैं तौल्स के मायद्यम से, 2014 में तौल्स में जो के माद्यम से पूरी कुल कलेक्शन 3,000 करोड थी, आज टोल्स के माद्यम से 60,000 करोड है, हर वस्तु पे हम मर्दा की वस्तु पे GST लगाकर आज सारा करका बोज, आप आजमी पे आफ पिसान पे जो डालने आ काम कर रहें, हम इस नीती का विरोध करना चाहते हैं, हम यहीं इंचोरेंस, मेडिकल इंचोरेंस में GST विड्रो की जाए, हम ये सारी मांगे सरकार से टेक्सेशन प्रपोजल में रखना चाहते हैं, इसके साथ साथ जहां तक मैं एक बात हरियाना के विशे में एक बात मैं महतवपूर्ण आपके मादम से रखना चाहता हूं, अगर इस बताता हूं कैसे, जैसा कि भी बताया जा रहा था कि हर प्रदेश में, हर प्रदेश केंदर ये टैक्स कलेक्शन में हर प्रदेश अपना अपनी तरफ से कोई भागीदारी करता है, कितना केंदर एक प्रदेश में इसे लेती है, और कितना उस प्रदेश को वापस देती है, हर्याना से GST में हम देखें GST Total Collection में साथ प्रतिशत जे देश की GST हर्याना से आ रही है साथ दशमलों दस प्रतिशत और हर्याना को वापस कितना मिल रहा है जो केंदर की तरफ से प्रदेशों में दी जानी वाली राशी वापस कितनी मिल रही है मातर एक दशमलों शुने शुने नौ प्रतिशत यानि कि एक प्रतिशत के करी यानि कि दूसरे शब्दों में कहा जाए हर्याना से साथ रुपया केंदर सरकार ले रही है और केवल एक रुपे वापिस दे रही है और अगर प्रतिशक में बात करें तो 15% 100 रुपे केंदर सरकार हरियाना से ले रही है और 15 रुपे वापिस दे रही है ये पूरे देश में सबसे कम अगर किसी एक प्रदेश को दिया जा रहा है हरियाना को दिया जा रहा है producing states में थोड़ा कम है यह मानते हैं मगर दूसरे number में महराष्ट है जिसमें कम दिया जा रहा है महराष्ट में 29% यानि कि 100 रुपे ले रहे हैं तो महराष्ट को 29 रुपे दे रहे हैं करनाटक में 100 रुपे ले रही है केंदर सरकार तो 49 रुपे दे रही है 40 के लगबग तो पूरे देश में 29 प्रदेशों में आज हरियाना एक प्रदेश है जहां सबसे कम 15% केंदर सरकार वापस दे रही है और net devolution की बात करें कितनी केंदर की राशी दी जाए अगर प्रतिवेक्ती में देखे प्रतिवेक्ती आज दुर्भाग की ये कि प्रतिवेक्ती मेंने कैल्कुलेट किया दक्ष महदे प्रतिवेक्ती अगर देखा जाए तो 29 प्रदेशों में सबसे कम पिछले वर्ष जो हमें डिवोल किया गया हर्याना को दिया गया 22,000 करोड यान की प्रतिवेक्थी 6,938 रुपे हर्याना को प्रतिवेक्थी मिला पिछले से ये भी 29 राज्यों में सबसे कम हर्याना को दिया जा रहा है आप बाकी राज्यों को手ए गोवा में 40,000 आप अरुनाचर पर하는데 में प्रतिव्यक्ति एक लाग चालीस हजार आप तेलंगाना में प्रतिव्यक्ति पच्छिस हजार केंदर सरकार की तरफ से ये राशित दी जा रहे है डिवलुशन मगर हर्याना में मातर छे हजार प्रतिव्यक्ति प्रतिवर्श ये पिछले पांच साल से यानि कि इस 15th Finance Commission मे 1% डिवलुशन का जो फॉर्मूला हर्याना के लिए निर्धारित किया गया था खटर साव यहां बैठे उनने आज तक इस बारे में कुछ नहीं का उसमें नीचे भी भाजबा की सरकार थी उपर भी भाजबा की सबसे कम सबसे कम हर्याना को दिया जा रहा है और यह जो सबस में बताना चाहूंगा पहली बात तो है कि बजट के अंधिकर तो नहीं हो बोलने के लिए कि इतनी बता सकता हूं कि जितना लाब हरिगना को हुआ है दिली के एसपास होने के नाते से चाहे उनिफास्ट्चर का हो चाहे वो और राजनेतिक स्टेटमें के लिए उखाने का देलिए अलबर नहीं हो के निकलती है दिली पामिपद आराल टीस एक निकलती है दिली कटना रूड़ जो है पुरा हरेणा के सिंदर जो के निकलता है यह सारे प्रोजेक्ट पूजना जाते हैं हर्याना जिसकी अबादी देश में हर्याना क्या कसूर है हमारी अबादी देश में दो दिसमलो एक प्रतिशत है क्या हमारा ये कसूर है जेश का छेतर पल हर्याना एक दिसमलो तीन चार प्रतिशत है हमारे चार प्रतिशत देश की GDP क्या हमारा यe क्सूर है देश के GST क्लेक्शन में 7 प्रतिशत ह्रयाना का योगदान है क्या हमारा यe क्सूर है देश के FOOD GRAINTS में celeryान अन बंडारन में 33 प्रतिशत ह्रयाना किसान दे रहा क्या यe क différents है क्या देश की हर्याना में 29 प्रदेशों में सबसे कम हर्याना को मात्र एक प्रतीशत के इंदर से मिलने वाली राशी colaborे है, और आपने देखा बजट में हमें मुझे इस बात का दुख निए कि बजट में हर्याना का नाम तक नहीं लिया गया, इस बात में दुख तो है, लेकिन आपने देखा कि खेलो इंडिया का बजट आज देश के तीन मेडल आए मैं कंक्लूड की दरफ जा रहा हूँ देश के तीन मेडल आए जिसमें से दो हरियाना खेलाडी लेके आए खेलो इंडिया का बजट भी जो 22 करोड खेलो इंडिया का बजट रखा गया उसमें भी मात्र 60 करोड हरियाना को यानि की 2% बजट खेल का बजट भी हरियाना में और गुजरात में 500 करोड का बजट दिया गया 20% खेल और इंडिया का जहां से एक खिलाडी मेडल तो आज मैं समझता हूँ यह नया है और पिछले 10 वर्स में मैं कंक्लूड करते हूँ मैं क कहना चाहता हूँ पिछले 10 वर्स में इन्होंने कोई एक परियोजना करेंदaster सरकार की तरह से भाजपास सरकार की तरफ से हरियाना को तो मिली नहीं लेकिन यूपि-ए के समय भी जो हमारी मनजूर्श उदा सरकार की परियोजना थी, एक लाख पच्पन हजार करोड की वो परियोजना हैं, जो यूपिय के समय मंजूर से दी थे, चाहे हमारा एरपोर्ट हो महम में, जो जेवर चला गया, थीसाजार करोड की लागत से बनना जा रहा था, चाहे रेल कोश फेक्टरी हो हमारे हरियाना के कि अंदर, 9 हमारे मेडिकल के प्रोजेक्त, 10 साल में एक प्रोजेक्त हरियाना को डेकेंडर की सरकार ने जी और जो यूपिय की सरकार में, ने, पोरियाना को देना काम किया था? Thank you. Madam, basically, बजट देने में हर्यानों को जिस तरीके से भारतिय नता पार्टी भूल गई है वोट देने में हर्यानावी बीजेपी को भूल जाएगा यह विस्वास लाइगा आप बोलिये बॉलिये बॉल्माहिसां Madam, I thank the Honorable Chair for giving me opportunity and this is my maiden speech in this house